हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबसे आसान मिठाई जो देखने में इतनी सुंदर है, उतनी ही हेल्दी भी है और उतनी भी रसीली है और जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए तो चलिए झटपट bread malai roll बनाते हैं, जिसके लिए में आवश्यकता होगी कुछ सामग्री की जो कि आसानी से हमारे घर में मिल जाएगी। तो इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा अनार के दाने चाहिए और थोड़े ड्राई फ्रूट्स चाहिए और थोड़ा इलायची पाउडर चाहिए। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मनपसंद के ले सकते हैं। और हमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर चाहिए, दूध का मिल्क पाउडर होता है वो चाहिए, उससे हमें खोया बनाना है। मिल्क पाउडर से खोया बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाता है, जिसे मैं आगे की रेसिपी में दिखाऊंगी। और हमें थोड़ा सा केसर चाहिए और bread की कुछ स्लाइसेस चाहिए। तो चलिए अब हम इसे बनाते हैं और पूरी रेसिपी आपको दिखाते हैं। बहुत ही मज़ेदार है। तो मैंने इंडक्शन पे अपना फ्राई पैन रख लिया है और मैं इसमें थोड़ी मलाई वाला दूध डाल रही हूँ, जैसे थोड़ी गाढ़ी दूध मलाई वाला डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे खोया बनाना है और खोया बनाने के लिए थोड़ा थोड़ी गाढ़ा दूध रहता है तो जल्दी ज़्यादा हमें भुनना नहीं पड़ता है। तो मलाई का थोड़ा सा दूध ले लीजिए और इसको भूनते रहिए। हमें इसे इतना भूनना है कि ये गाढ़ा हो जाए और फिर हमें इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर देना है। मिल्क पाउडर ऐड करते ही ये गाढ़ा हो जाएगा और बहुत जल्दी अच्छा टेस्टी खोया तैयार हो जाएगा। देखिए ये इसमें उबल रहा है, इसे हमें भूनना है जब तक ये एकदम गाढ़ा ना हो जाए। और ये थोड़ा-थोड़ा पकते समय गीला ही रहेगा, पर इसे हम जब बंद कर देंगे तो ये ठंडा होके गाढ़ा हो जाएगा। अब उसे हम फ्रिज में रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। चलिए यहाँ मैं bread के स्लाइसों के ब्राउन पार्ट्स को निकाल देते हैं, क्योंकि हमें ब्रेड मलाई चाप में सिर्फ वाइट पार्ट का ज़रूरत है, ब्राउन पार्ट की ज़रूरत नहीं है, जिसे हम निकाल देंगे और उसका हम bread क्रम्स बना के स्टोर कर सकते हैं। हमें ये वाइट, हमें ये ब्राउन bread नहीं चाहिए। अब यहाँ हम थोड़ा सा केसर लेंगे और उसमें थोड़ा सा दूध डाल के केसर का को घुलने देंगे। केसर दूध घुल जाएगा तो हम उसे एक दूध की पतली सी रबड़ी बनाएंगे, उसी में उसे डाल देंगे, जो उसके सिरे का काम करेगी। bread malai roll का सीरा उससे बनेगा। तो हम ये केसर घोल के एक साइड रख देते हैं। केसर से इस इस मिठाई में इतना अच्छा स्वाद आता है कि आपको बहुत रसीली लगेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं bread का वाइट वाला पार्ट लूँगी, उसमें हल्का सा पानी लगा के उसे एकदम फ्लैट बेल लेना है रोटी जैसे। जितना पतला हो सके उसे हम उतना पतला कर लेंगे। बेलन की सहायता से या हाथ की सहायता से, जैसे भी आपसे हो वो पतला, उसे आप पतला कर लीजिए। देखिए बेलने में लग, थोड़ा ज़्यादा पानी लग जाएगा तो बेलने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। तो आप कोशिश कीजिएगा कि पानी नहीं लगाएँ तो भी ये बेला आ जाता। पर मैंने पहली बार ट्राई किया था तो थोड़ा सा पानी थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा बेलन में लगने लगा, आप देख सकते हो। तो इसलिए काम कीजिएगा, आप पानी नहीं लगाइएगा तो भी ये बेला आ जाएगा। देखिए मैंने दोनों साइड पलट के बराबर इसे रोल कर लिया है। अब रोल कर लिया, अब रोल करने के बाद इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। आप देख सकते हो इतना ही पतला हमें बेलना है। अब चलिए दूसरी bread की स्लाइस को भी वैसे ही बेल लेते हैं। बेलना, इसे यही कोशिश करनी चाहिए कि ये टूटे नहीं, बराबर रहे। ये देखिए मैंने दूसरा भी बेल लिया है और हमें ऐसे ही चाहिए। इसे हम अब एक साइड रख देंगे। अब चलिए अब हम और देखिए जो मैंने दूध की मलाई तैयार की थी उसे अब देखिए कितनी गाढ़ा हो गई है। मैं थोड़ी देर फ्रिज में रखी थी, आप भी फ्रिज में रख दीजिएगा, ये गाढ़ा हो जाएगा। आप और गाढ़ा करना चाहें तो इसमें और मिल्क पाउडर मिला सकते हैं। और सिर्फ मैंने इसमें दो चम्मच चीनी डाली है, उससे ज़्यादा इसमें चीनी डालनी ही नहीं है क्योंकि मिल्क पाउडर हमारा ऑलरेडी मीठा रहता है और हमें कम मीठा यूज करना चाहिए क्योंकि इससे शुगर वाले भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें बस सिर्फ दो चम्मच चीनी नाम मात्र के लिए डाली गई है। चाहे तो आप उसे भी अवॉइड कर सकते हैं। तो अब मैं उसी पैन में थोड़ा सा दूध डाल के उसकी अब रबड़ी बना लूँगी। तो चलिए उससे पहले हम उसकी स्टफिंग कर लेते हैं। स्टफिंग के लिए ये मैंने जो मलाई ली है उसको मैं एक चमचे से लूँगी और bread के ऊपर स्प्रेड कर दूँगी। उसे मैं bread के ऊपर अच्छे से फैला लूँगी ताकि ये हर जगह लग जाए। और ये रबड़ी इतनी अच्छी ये खोया बना हुआ है ना, आप इसे खाएंगे तो बस मज़ा ही आ जाना। इसे एक बार ज़रूर बनाइए और खाइए। जब खाओगे तो कहोगे वाह क्या ये मिठाई है। और ये इतनी इजी मिठाई बनेगी, आपका रोल बनेगा। और ये बनाने में भी बिल्कुल झंझट नहीं है, bread हर किस हर किसी के घर में रहता है। और अब इसे हम आसानी से रोल कर लेंगे और नीचे की तरफ दबा देंगे ताकि ये खुले नहीं। वैसे ये मलाई थोड़ी खोया मेरा थोड़ा गीला है तो ये बिल्कुल नहीं खुलेगा, ये चिपक जाएगा। ऐसे ही दूसरे में भी किसी किसी को मलाई नहीं पसंद आती है तो उसके लिए हम जैम भी लगा सकते हैं। पहले थोड़ा सा मलाई लगा सकते हैं, खोया लगा सकते हैं या हम मलाई लगा सकते हैं। कि घर में खोया नहीं है तो आप सूजी भी लगा सकते हो। थोड़ा सा दूध में सूजी डाल के पेस्ट बना के, चीनी डाल के, नट्स डाल के आप बना सकते हो। देखिए मैंने थो एक चम्मच मलाई लिया, bread के ऊपर फैला दिया है। bread के ऊपर हम आराम से फैला देंगे ताकि ये हर जगह अच्छे से लग जाए। बहुत आराम से इसे लगाएंगे। और जिस जिनके बच्चों को जैम पसंद है तो उसके ऊपर थोड़ा सा जैम लगा देंगे, जिससे बच्चे तो आराम से खा लेंगे, साथ में खोया भी खा लेंगे और जैम भी खा लेंगे। दोनों मिक्स करके आप लगा दीजिए। ये जैम के साथ इसका फ्लेवर और अच्छा हो जाता है। और मैंने यहाँ किसान फ्रूट जैम इस्तेमाल किया हुआ है, आप अपना पसंदीदा जैम लगा सकते हैं। देखिए इसे आराम से लगाइएगा वरना ये फैल भी सकता है, फैल जाता ही है। कुकिंग में तो थोड़ा बहुत फैलता ही है, तो थोड़ा सा केयर से कुकिंग करनी चाहिए। तो मैंने इसे यहाँ अच्छे से फैला दिया है। अब मैं इसे अच्छे से रोल कर लूँगी। देखिए मैंने इसे रोल कर लिया और मैं इसे एक साइड रख लूँगी। अब देख लें कितना सुंदर प्यारा रोल बन के तैयार हुआ। इसी तरह मैं और सारे भी rolls अपने बना लूँगी। अब चलिए इसकी प्लेटिंग करते हैं। देखिए मैंने एक rolls रखा, बहुत आराम से रखेंगे और इसकी बहुत सुंदर प्लेटिंग करेंगे, जो कि खाने में ही इतनी मज़ेदार है और बनाने में उतनी ही आसान है। आप इसे ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए। और अब मैंने ये जो केसर का पतला दूध तैयार किया था रबड़ी वाला, इसमें केसर और दूध और दो चम्मच चीनी बस। और उसके ऊपर bread के ऊपर हम चाशनी की तरह डाल देंगे। bread के ऊपर ये जो चाशनी वाला रबड़ी वाला दूध है, इसको डालने से ना वो एकदम घुल जाती है और एकदम रसीली हो जाती है और बहुत टेस्टी लगती है। प्लीज़ आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोनों पे हम ऐसे ही अपनी चाशनी, दूध वाली चाशनी डाल देंगे। फिर उसके बाद इसे अनारदाने से सजा देंगे। देखिए मैंने दूध दूध की चाशनी खाते वक्त ही डालिएगा। अब इस पर हम अनारदाना फैला देंगे। अगर मेरा वीडियो आपको तो थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और ये रेसिपी सबको बताइए। और ये रेस, ये bread malai roll है जो इतनी आसान रेसिपी है, इसे हर कोई बना सकता है। हम इसे अनारदाने, ड्राई फ्रूट्स सजा लेंगे, अपना मनपसंद ड्राई फ्रूट्स हम इसमें डाल सकते हैं, जैसे काजू, बादाम, पिस्ता, किशमिश, कुछ भी डाल सकते हैं। और एक साइड में हम इसमें अनार रख देंगे, जिससे बच्चे उतना अनार नहीं खाते हैं, पर इसके साथ बच्चे अनार भी खा लेंगे क्योंकि ये मीठा है और टेस्टी भी है और हेल्दी भी है और एक स्वीट के साथ फल और अच्छा लगता है तो अनार भी बच्चे खा लेते हैं इस मिठाई के साथ। बहुत अच्छा इसका कॉम्बिनेशन जाता है। तो देखिए हमारी झटपट bread malai roll तैयार है। ये देखने में जितनी सुंदर है, खाने में उतनी ही मज़ेदार है। देखिए कितना सुंदर आया है। रियली में ये खाने में बहुत टेस्टी है। तो प्लीज़ आप इसे ज़रूर बनाइए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो बनाती रहूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। प्लीज़ ये जितनी सुंदर रसीली है खाने में उतनी ही मज़ेदार है। Please subscribe. Thank you very much.